वहीं आप सबी को जादू कि बड़े लंबे समय के बाद में राजसमन के आमेट के अंदर कोरोना वैक्सीन एक बार फिर से पहुँच चुकी है तो आएए नज़र डालते हैं पूरी रिपोर्ट के ओर लंबे समय के बाद में कोरोना काल और दो बार कोरोना बलाश्ट के बाद आखेर राजसमन के आमेट C.S.C. में कोरोना की वैक्सीन आज पहुँच चुकी है इस मौके पर R.C.H.O. डॉक्टर सुरेश मीना और P.M.O. डॉक्टर C.P. सुरिया के अब्जर्वेशन में अस्पताल के 135 मेडिकल स्टाफ को वैक्सीन लगाई गई आज वैक्सीन पहुचने की सूचना पर बड़ी संग्या में स्थानी लोग और मेडिकल स्टाफ अस्पताल पहुचे जहां विदिवत वैक्सीनेशन की शुरुवात की गई है जिला चिकित साले एवं स्वास्ते विभाग से पहुचे RCHO डॉक्टर सुरेश मीना ने पहले पूरे अस्पताल की व्यवस्ताएं देखी और उसके बाद वैक्सीन लगाने के लिए किये गए इंतिजाम का जायसा लिया है पूरी तसली और आविशक दिशा निर्देशों के बीच वैक्सीन लगाने का काम भी शुरू किया गया PMO डॉक्टर सूर्या ने बताये कि वैक्सीन लगाने के पहले दौर में चिकित सको और मेडिकल स्टाफ को वैक्सीन लगाई गई जिन लोगों पर परिक्शन किया गया वे पूरी तरह से स्वस्थ हैं और किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट सामने नहीं आया इसके बाद राज्य सरकार के निर्देशानुसार दूसरी केप को भी शुरू किया जाएगा इसके बाद शित्ताई दिक्तर है ये नियूसाइंटी नमश्वार